नमस्कार मित्रों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं किस प्रकार आप अपने घर के अंदर इन उपायों को करके लक्ष्मी जी को आपके घर के अंदर आमंत्रित करवा सकते हैं। दोस्तों, आज के समय व्यक्ति की सबसे बड़ी ज़रूरत रहती है कि व्यक्ति के पास उसके हाथ के अंदर पैसे हो। आज के समय दोस्तों बिना पैसों के व्यक्ति कंगाल माना जाता है और साथ ही साथ दोस्तों कभी भी किसी भी रूप से देखा जाए तो पैसों के बिना इस संसार के अंदर कोई भी कार्य नहीं होता है। लेकिन दोस्तों व्यक्ति को सब सबसे बड़ा उसे दोष लगता है या धोखा माना जाए जब व्यक्ति के पास पैसे नहीं रहते और उसे कंगाली का सामना करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपकी वह सारी इच्छाएँ हैं जो जागृत हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों आज हम आपको जो उपाय बताएंगे अगर आप इसको कर लेते हैं तो दोस्तों आपके जीवन के अंदर धन की कभी भी कमी नहीं रहती है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट के नीचे ओम नमो नारायण ज़रूर लिखें। तो दोस्तों बात करते हैं उपाय की कि आखिर ऐसे कौन से उपाय है जो आपके जीवन के अंदर धन के आगमन को बढ़ाते हैं। दोस्तों सबसे पहला, आप अपने घर की अलमारी को दोस्तों भूल कर भी ऐसे ही खाली न रहने दें। जब भी अलमारी के अंदर से धन निकालें, चाहे एक रुपया दस रुपया, इस प्रकार से कुछ अलमारी को रखना चाहिए ताकि धन रखने का स्थान कभी भी खाली नहीं रहना चाहिए। दोस्तों दूसरा, हमेशा दोस्तों सप्ताह में एक बार कम से कम माता लक्ष्मी जी को गुलाब का इत्र जरूर लगाएं। दोस्तों जिस घर के पूजा घर के अंदर गुलाब का इत्र महकता है वहां पर देवी देवताओं का आगमन हमेशा बना रहता है और माना जाता है कि देवी देवताओं को चढ़ाया गया इत्र अगर आप भी कहीं लगाकर अपने कार्य पूर्ति हेतु जाते हैं तो दोस्तों वह आपका कार्य निश्चित तौर पर पूरा हो जाता है। दोस्तों रोज़ सुबह अगर आप उठते हैं तो उठते ही पहली रोटी दोस्तों आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए, पहली रोटी गाय के लिए निकालनी चाहिए। और जब भी आप अपने कार्य हेतु जाएं, आप अपने ऑफिस या काम के लिए जाएं, तब गुड़ के साथ गोमाता को रोटी खिलाकर आपको जाना चाहिए। दोस्तों ऐसा मात्र करने से जब तक गोमाता उस गुड़ और रोटी का आनंद धीरे-धीरे लेते रहते हैं, उसी प्रकार आपके जीवन के अंदर भी हर चीज़ का आनंद देखने को मिलता है। आपके जीवन के अंदर भी किसी प्रकार की कोई चीज़ की कमी नहीं रहती है। अगला उपाय है दोस्तों, दोस्तों आप चाहते हैं कि आपको आपके भाग्य के अंदर उन्नति मिले, आपको आपके भाग्य के अंदर किसी प्रकार की कोई समस्याएं नहीं आए, तो दोस्तों आपको रोजाना भगवान सूर्यदेव को सुबह उठकर पूर्व दिशा की ओर जल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी कुंडली के अंदर सूर्य इस प्रकार मजबूत होता है कि कोई भी आपका बाल बांका नहीं कर पाता है। और भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने से आपकी मनोवांछित इच्छाएं भी पूरी होने लगती है। इसी तरह दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपकी कुंडली के अंदर धन आगमन हो और धन का प्रभाव आपके जीवन के अंदर बना रहे, तो सप्ताह में एक बार शनिवार के दिन आपको पीपल पूजन जरूर करना चाहिए। और साथ ही साथ दोस्तों पीपल के नीचे शनिवार के दिन सरसों का तेल का दीपक जलाने से आपका भाग्य उन्नति की ओर बढ़ता है और कोई भी ऐसा कार्य क्यों ना हो, निश्चित तौर पर वह आपका कार्य पूरा होता है। उस कार्य के अंदर आपको कोई भी असफलता प्राप्त नहीं करवा सकता है। इसी तरह दोस्तों आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना चाहिए, सप्ताह में एक बार शुक्रवार के दिन आपको अपने घर के पूजा घर के अंदर कुछ मीठा बनाकर, जैसे हलवा, खीर आदि बनाकर आप माता लक्ष्मी को भोग ज़रूर लगाएं। क्योंकि दोस्तों सप्ताह में एक बार अगर आप मीठे का भोग लगाते हैं तो ऐसा करने से आपका मन प्रसन्नचित रहता है और साथ ही साथ ऐसा प्रसाद छोटी कन्याओं को ज़्यादा से ज़्यादा बांटें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी निश्चित तौर पर आपके घर के अंदर निवास बना लेते हैं और कभी भी आपका घर छोड़कर नहीं जाते हैं। इसी तरह दोस्तों प्रतिदिन माता तुलसी जी को सुबह के समय जल अर्पित करना और साथ ही साथ संध्या काल के समय माता तुलसी के सामने घी का या तेल का जो भी आपका सामर्थ्य है उसके अनुसार दीपक जलाना और उसके बाद आप क्या करें कि आप माता तुलसी से धन आगमन की प्रार्थनाएं करें। और दोस्तों निश्चित तौर पर आपके घर परिवार के अंदर धन का आगमन होता है और कोई भी कार्य के अंदर आपको पीछे मुड़कर देखने की आवश्यकता नहीं पड़ती। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, रविवार के दिन तुलसी का पत्ता आपको भूल कर भी नहीं तोड़ना चाहिए। इसी तरह दोस्तों मंगलवार विशेष के दिन एक धन प्राप्ति का चमत्कारी उपाय है कि आप तुलसी के, आप पीपल के पत्ते सात या ग्यारह तोड़कर लेकर आएँ और उसकी एक माला बनाएं और प्रत्येक पत्ते पर आपको राम नाम लिखना चाहिए। उसके बाद आपके आसपास कहीं भी हनुमान मंदिर है तो मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर जाएं और मंदिर आपके घर नहीं है तो हनुमान जी की तस्वीर के ऊपर ही आप वह पीपल के पत्तों की माला, दोस्तों ध्यान रहे कि इसके लिए आप लाल कलावा काम में लें, आप उसके ऊपर राम का चिन्ह, राम नाम लिखें और स्वास्तिक का पीछे की तरफ चिन्ह बनाकर आप भगवान हनुमान जी के चरणों के आगे, हनुमान जी के गले के आगे इस माला को अर्पित कर दें। और दोस्तों दिन दूनी रात चौगुनी गति से आपके घर के अंदर धन का आगमन होता है और कोई भी आपका बाल बांका नहीं कर पाता है। तो उम्मीद है कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस प्रकार की अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें ताकि ऐसी जानकारी आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद मित्रों, जय श्री राम मित्रों।